तो hello guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो गाइस आज के वीडियो में हमारे पास है reequil का ये sunscreen. ये आज के डेट में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर sunscreen है। ये है reequil का oxybenzone and O M C free sunscreen. In short में अगर हम बताएं तो ये sunscreen सूटेबल है oily and acne prone skin वालों के लिए, because ये लाइट फॉर्मुलेशन के साथ आता है, तो ये आपके लिए स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर है। साथ ही साथ ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, तो ये इस चीज़ को और भी ज़्यादा बेटर बना देता है। सो आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं इस sunscreen का डिटेल में टेस्टिंग, because यहाँ पे ये क्लेम कर रहे हैं कि इसमें कोई भी व्हाइट कास्ट ये नहीं छोड़ेगा, साथ ही कोई भी ग्रीसी ये फील नहीं देने वाला है। मतलब सारी चीजों को आज के वीडियो में हम बिल्कुल अच्छी तरह से लाइव टेस्टिंग करेंगे। लाइव मैं आपको इस क्रीम को लगा करके दिखाऊंगा और जो रिजल्ट होगा वो भी आप देख पाओगे। और अगर आपको ये sunscreen पसंद आता है तो इसका बाइंग लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लिंक पे क्लिक करके इसको खरीद पाओगे अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस के साथ। एंड वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका मैं आपको बॉक्स पैकेजिंग दिखा देता हूं। ये कुछ इस तरह के व्हाइट कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है। अब इसके मेजर इंग्रेडिएंट की बात करें तो ये ऑलिव लीव एक्सट्रैक्ट के साथ आता है, जो कि सन डैमेज से आपको प्रोटेक्ट करता है। साथ ही यहाँ पे आपको एलोवेरा एक्सट्रैक्ट मिलता है, जो कि आपके स्किन को मॉइस्चराइज करता है, एक्ने को ट्रीट करता है। और जो यहाँ पे थर्ड मेजर इंग्रेडिएंट है वो है विटामिन ई, जो कि आपके स्किन को हेल्दी बनाता है, रिड्यूस करता है एजिंग को और यूवी रेज से आपको प्रोटेक्ट करता है। एंड ये जो हमारा sunscreen है ये spf 50 के साथ आता है with P A triple plus. तो जितने ज्यादा प्लस रहते हैं उतना ज्यादा sunscreen जो है ये आपके लिए बेटर रहता है। तो ये कुछ इस तरह का बॉक्स पैकेजिंग हो गया और यहाँ पे इन्होंने नो व्हाइट कास्ट लिखा है, जो कि हम चेक कर लेंगे। नॉन ग्रीसी लिखा हुआ है वो भी चेक कर लेंगे। और इसके अगर हम प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है वो है थ्री नाइनटी फाइव रुपीज। लेकिन मैं आपको इसका लिंक दे चुका हूं, उसमें आप क्लिक करके खरीदोगे तो आपको डिस्काउंट भी अच्छा खासा मिल जाएगा। साथ ही अगर आप इसके मेजर इंग्रेडिएंट्स देखना चाहते हो तो आप वीडियो को पॉज करके इसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। अब जल्दी से हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और हमारे क्रीम मतलब sunscreen को बाहर निकाल लेते हैं। तो, तो, तो ये रहा, अंदर और कुछ है क्या? नहीं। चलो ये रहा हमारा sunscreen का ट्यूब और इसका भी जो आप प्रिंटिंग है वो बिल्कुल सेम है जैसे कि बॉक्स में था। तो ये रहा हमारा ट्यूब जिसको आप इजी वे में कैरी कर सकते हो। ये फ्लिप फ्लॉप वाला ओपनिंग नहीं है, तो अगर आप इसको अच्छी तरह से टाइट कर दोगे तो आपका क्रीम का लीकेज का भी कोई चांस नहीं रहता है, because बहुत सारे जो ऊपर से खुलने वाले होते हैं ना, उसका जो लॉक है वो बहुत बार लूज भी हो जाता है, तो आपका क्रीम बाहर फ्लो आउट हो सकता है। लेकिन इस तरह के पैकेजिंग मेरे को ज़्यादा बेटर लगते हैं। तो ये रहा हमारा sunscreen और इसको आपको पहली बार ओपन करना है तो इसको यहाँ पे आपको इस चीज़ को हटा देना है। अब सबसे पहली चीज़ जो मेरे को यहाँ पे चेक करनी है वो है इसका फ्रेग्रेंस, because fragrance मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि बहुत लोगों को ये इशू होता है कि अगर आप sunscreen को लगा लेते हो तो माथा जो है वो बहुत दर्द देने लगता है, तो वो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो ये रहा, हालांकि ये वाइट का जल्दी जाएगा ये मेरे को थोड़ा सा डाउट लग रहा है, because बहुत सारे sunscreen हम दे यूज़ कर रहे हैं जिसमें वाइट कास्ट तुरंत चला जाता है, लेकिन इसमें तो क्रीमी फार्मूला ज़्यादा ही लग रहा है।
एंड आप देख रहे हो जो भी है सारा लाइव टेस्टिंग हम कर रहे हैं। तो फ्रेग्रेंस पहले चेक कर लेते हैं, सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप ही करेंगे। तो इसमें आपको फ्रेग्रेंस है, ऐसा नहीं है कि फ्रेग्रेंस नहीं है, लेकिन बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग नहीं है और बहुत ही सूदिंग फ्रेग्रेंस है। एंड आप सारी टेस्टिंग जो है वो लाइव ही देख रहे हो भैया, ये जो वाइट कास्ट है ये इतना आसानी से तो जा नहीं रहा है, लेकिन हम इसको अच्छी तरह से फेस पे लगा के टेस्ट करेंगे तब जाके पता पड़ेगा। हालांकि जो फ्रेग्रेंस है ये बहुत ही रिच फ्रेग्रेंस है, मतलब अगर शॉर्ट में बताऊँ तो रईसों के जो शरीर से खुशबू आती है ना, तो कुछ वैसा टाइप का फ्रेग्रेंस है। तो फ्रेग्रेंस लाइट है और बहुत ही अच्छा फ्रेग्रेंस है, लेकिन ये वाइट कास्ट मेरे को टेंशन दे रहा है, तो इस चीज़ को भी अब यहाँ पे हम लोग चेक कर लेंगे। जो दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने देखी, जो हमारा sunscreen था ना, ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड था। तो मतलब अगर आप इसको बहुत देर तक लगा करके भी रखोगे या फिर रिपीटेडली लगाओगे भी, because sunscreen को आपको हर दो से तीन घंटे के अंदर री अप्लाई करना चाहिए, तो बहुत लाइट वेटेड है। तो अगर आप इसको री अप्लाई भी करोगे ना तो फ्रेग्रेंस भी स्ट्रॉन्ग नहीं है और बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है, जैसा कि ये क्लेम भी कर रहे हैं। तो ये लाइट वेटेड भी डेफिनेटली है। तो अगर आप बार बार दो तीन घंटे में री अप्लाई भी करोगे ना तो ये आपको बिल्कुल भी इरिटेट तो डेफिनेटली नहीं करने वाला है। चलो अब इसका हम लोग लाइव टेस्टिंग भी करके देख लेते हैं, एक बार फेस में अप्लाई करके देख लेते हैं कि इसका जो रिजल्ट है वो फेस पे कैसा आता है, because यहाँ पे मेनली हम लोग को लगाना है। तो चलो टेस्ट वो भी कर लेते हैं। तो अब एक चीज मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूं कि जब भी sunscreen को लगाओ उससे पहले अपने फेस को अच्छी तरह से पानी से वाइप कर लो। नहा करके निकले हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर री अप्लाई कर रहे हो तो फेस में अच्छी तरह से पानी अच्छी तरह से डाल लो, ताकि जितने भी डर्ट एंड बस जितने भी धूल वगैरह हो सब आपके फेस से अच्छी तरह से निकल जाए। एंड एक चीज और, ये sunscreen जब भी लगा रहे हो ना तो उससे मतलब निकलने से पहले sunscreen को कम से कम पंद्रह मिनट पहले लगाओ, ताकि उसका जो रिजल्ट रहे वो ज़्यादा अच्छा रहे। अगर तुरंत लगा करके निकलोगे तो काम करने में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो निकलने से पंद्रह मिनट पहले ट्राई करो कि आप sunscreen को लगा करके निकलो। अब जल्दी से यहाँ पे हम sunscreen को निकाल लेते हैं। तो sunscreen निकालने का हमारा रहा टू फिंगर फॉर्मूला, एंड आप यहाँ पे देख सकते हो ये है हमारे क्रीमी बेस में, तो ये रहा। अब इसको हमें मेनली हमें लगाना है उन एरियाज में जहाँ पे हमारा सन के साथ कांटेक्ट रहता है स्किन का। हालांकि बियर्ड वगैरह में भी लगाएंगे तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं आपको सिंपली ये सारे लोकेशंस में ही लगा के दिखा देता हूँ। चलो बियर्ड में भी लगा ही देते हैं, क्योंकि अगर मेन लोग यूज़ करेंगे तो उनके पास भी पता होना चाहिए एग्जैक्टली कि कैसे लगाना है और कितना देर में आपका ये वाइट कास्ट वगैरह जाएगा जाएगा कि नहीं। मेरे को पता नहीं कि वो पहली बार किसी sunscreen में इतना ज़्यादा डाउट हो रहा है, जो कि अच्छी ब्रांड की है। आलतू फालतू हो तो चलो लेट लगता है चलेगा। तो चलो अब जो टेस्टिंग आप देख रहे हो ये बिल्कुल लाइव टेस्टिंग है और यहाँ पे कोई भी कट नहीं लगने वाला है। एंड मैं कैमरा के अपने स्क्रीन पे देख रहा हूँ तो थोड़ा आंख इधर उधर भी हो ना तो इतना माइंड नहीं करना, ठीक है। तो अब हम लोग जितना भी वाइट कास्ट का टेस्टिंग है वो बिल्कुल लाइव टाइमर पे चल रहा है। एंड यार fragrance no doubt no doubt जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत ही ज़्यादा सही है। जो फ्रेग्रेंस के लिए मैंने कहा ना वो बहुत सही कहा था। हालांकि देखो फेस पे ये तुरंत चला गया यार, हाथ में इतने देर से हम लोग घिस रहे थे घिस रहे थे, अलादीन का चिराग इससे पहले निकल जाता लेकिन नहीं मिट रहा था उससे पहले ये। अब देखो फेस पे जब हम लगा रहे हैं तो बिल्कुल आराम से और बहुत जल्दी चला गया। एंड आप देख रहे हो हमारे स्किन पे जो फिनिश आ रहा है ना वो भी बहुत ही ज़्यादा सही आ रहा है। मतलब समझ लग रहा है कि एक पूरा मैटी फिनिश आ गया और बहुत ही ज़्यादा स्किन हाइड्रेटेड भी लग रहा है। एंड विटामिन ई है इसमें, और जो जो यहाँ पे फार्मूलाज हैं, जो जो केमिस्ट्री इंग्रेडिएंट्स हैं, उससे आपके स्किन को भी ये हाइड्रेटेड रखता है, और जो कि मेरे को एक्चुअल में दिख भी रहा है। एंड भैया डिग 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 बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट फील भी हो रहा है। तो यहाँ पे फ्रेगरेंस भी, फ्रेगरेंस तो यार नो बहुत सच बता रहे हैं, बिल्कुल जो रईसों वाली फीलिंग होती है ना कि कोई करोड़पति अरबपति पार हो तो उससे कैसी खुशबू आती है, तो इसकी जो क्रीम की जो फ्रेगरेंस है वो बिल्कुल वैसी है। अगर आपने पहले से इस sunscreen को यूज़ करके रखा है तो आप मेरी बात से बिल्कुल सहमत होगे। तो प्लीज़ कमेंट में बताना ज़रूर कि इसका फ्रेगरेंस आपको कैसा लगा। तो यार वाइट कास्ट बहुत ही जल्दी चला गया, मेरे को तो लगा था बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा, लेकिन आप देख सकते हो जो वाइट कास्ट है वो बहुत ही जल्दी चला गया। मतलब हाथ में पता नहीं क्यों नहीं जा रहा था, लेकिन फेस पे जो है वाइट कास्ट बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट आप जो इफेक्ट वगैरह देख सकते हो कि जो हमारा sunscreen का इफेक्ट है उसके बाद जो चेहरा है वो और भी थोड़ा सा फ्रेश फ्रेश लगने लगा है। तो अगर आप मेरे से पूछोगे तो भैया मेरे को तो ये sunscreen नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। रिजल्ट बिल्कुल आपके सामने है, फ्रेगरेंस बहुत अच्छा है, जो है माइल्ड है तो आपको बहुत अच्छा फील होगा, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है, रीअप्लाई करने में कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही यहाँ पे आपको ये बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं छोड़ रहा है और SPF 50 के साथ आता है, तो जितनी देर जितनी धूप कितनी तीखी धूप में भी रहोगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। तो डेफिनेटली ये sunscreen मेरे एंड से रिकमेंडेड है। अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।